चोटा सा कड़ाई लेके आयों देखे ना कुईट सा है मस्त है मुझे बहुत पसंद आए है क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लगता है काश्ट यareiron मैं पेहली भी विस्ट करती हूं पहली से तो मैंने साथ में तrestroller क्लिन करना है तो फर्स्ट टाइम पे इसमें बहुत धार रहता है, बहुत जंक खाया हुआ रहता है, तो इसको किलिन करना पड़ता है, किलिन करने के लिए थोड़ा सा पाउडर और पानी लेके, फिर एक पत्थर से लंबर टाइम भरके इसको घिसने का, तो यह बिल्कुल स्मूथ हो जात है, एक दम नॉनिस्टिल जैसे बन जाता है, नॉनिस्टिल क्या होते है, साल भरू इसकरो तो फिर उसको फेकना पड़ता है, और काश टाइरन होते हैं, यह पुरा अपना लाइप टाइम साथ रहते हैं बस इसको फर्स्ट टाइम इसको क्लीन करने के लिए थोड़ा मैनत करना पड़ता है उसकी बाद तो यह पुड़ा लाइप अपना साथ रहेंगे देखिए ना मैं घिसी हूँ अभी कितना क्लीन हो गये ना एकदम से चमकने भी लगे है लेकिन इतना चमकेगा नहीं हमेशा पतर से हम थोड़ी घिसेंगे हमेशा घिसेंगे तो चमकते रहेंगे बस उसको एकी बार घिस लेते हैं उसकी बात नॉर्मल घिसते हैं फिर उसकी बात खना पकाओ ना काले होते हैं देखिए ना काला हो रहे क्या नहीं होते हैं क्योंकि वो अच्छा से क्लीन हो जा जाता है ऐसा ही आप घिस के रख दोगे तो खड़ाप हो जाएंगे उसको तेल लगा के रखने का तो यह कब भी खड़ाप नहीं होएंगे और तावा है ना थोड़ा सकड़ाई सेप में रहते हैं इसमें मतलब हर चीज बन जाता है जैसा मच्छी बगड़ा फ्राई तो अच्छा से बन जाता है बस इसको थोड़ा क्लीन कर दो